हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है एम टेक में। मैं अभिषेक गुप्ता आपका स्वागत करता हूं इस वीडियो में। तो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने youtube channel को ग्रो कैसे करें या video upload करते हैं तो आपके वीडियो पर एक या दो व्यू आ रहे हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आप लोग क्या करते हैं, वीडियो जहां पर अपलोड करते हैं तो वो तरीका जो आप अपना अपनाते हैं तो वो आपका तरीका ही रॉन्ग होता है। फिर फिर आप youtube पे सर्च करते हैं कि व्यूज़ कैसे बढ़ाएँ, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएँ। ऐसा कुछ नहीं भाई, अगर आपको video upload करना नहीं पता है तब आपके जो आप कोई भी ट्रिक लगा लीजिए, आपकी जो वीडियो है ग्रो नहीं करेगी। तो इस वीडियो में लास्ट तक देखेगा। मैं इस वीडियो में बताने बताऊंगा ऐसी ट्रिक जिससे आप अपने जो youtube चैनल पर है उसको ग्रो कर सकते हैं और वीडियो को वायरल कर सकते हैं और व्यूज़ ला सकते हैं। तो क्या होता है, जब आप video upload करते हैं तो ज़्यादातर लोग करते हैं कि video upload कर देते हैं और कुछ उनका प्रोसेस थोड़ा अलग होता है। तो मैं इस वीडियो में फुल प्रोसेस बताने वाला हूं, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो में। सबसे पहले आपको क्या करना है, जब आप video upload करने जाते हैं तो आपको क्या करना होता है, यूट्यूब ओपन कर लेना होता है। तो सबसे पहले मैं यूट्यूब ही ओपन कर लेता हूँ। तो सेम प्रोसेस यहाँ भी होने वाला है। जैसे ही आप यूट्यूब ओपन करते हैं उसके बाद प्लस के आइकन पर क्लिक करके आप video upload करते हैं, तो उसी तरह मैं भी करूँगा। प्लस के आइकन पर क्लिक करना, उसके बाद अपलोड आप वीडियो पर क्लिक कर देना है। फिर मैंने जो वीडियो बना के रखी हुई है तो वो मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो ये मेरा वीडियो रेडी है। तो इस वीडियो को मैंने सेलेक्ट कर लिया है।
आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ गया होगा। तो आपको दिख रहा होगा टाइटल क्रिएट अ टाइटल, जहां पर आपको लिखा हुआ है। तो इसका मतलब होता है कि आप जिस टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं तो यहाँ पर आप जिस भी टॉपिक पे वीडियो बना रहे होंगे तो वो लिख देना है। और नीचे की साइड जो विजिबिलिटी का ऑप्शन दिख रहा है वहाँ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अनलिस्टेड पर क्लिक कर देना, जो कि दूसरे नंबर का ऑप्शन है।
और यहाँ पर कोई भी आपको चेंज नहीं करना, अनलिस्टेड पे अपलोड कर दीजिए। और यहाँ पर आपको नीचे वाला ऑप्शन चूज़ करना है। इसका मतलब है कि अगर आप ऊपर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं तो ये जो 18 साल के जो कम एज की ईमेल बनी होंगी सिर्फ उसको ही सजेस्ट करेगा, तो आपके व्यू बहुत ही कम हो जाएंगे, क्योंकि 18 साल तो फेक आईडी बनाते हैं लगभग लोग, तो 18 साल के सब लोग ज़्यादा हैं, तो इसलिए ये नीचे वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद अपलोड वीडियो पर क्लिक कर देना है। अभी आपका यहाँ पर काम ख़त्म नहीं होता है। अब आपको क्या करना है,
तो आपकी वीडियो जो है youtube पर अपलोड हो रही है। तो देख सकते हैं ऊपर की साइड वीडियो अपलोडिंग पर लगी हुई है। तो इसके बाद आपको वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है।
थोड़ा टाइम लग रहा है, बट आपको कहीं छोड़ के नहीं जाना है, क्योंकि ये वीडियो एकदम रियल है। आप youtube पर बहुत सारी फेक वीडियो देख चुके होंगे, तो ऐसा कुछ नहीं भाई। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो है ये मेरा अभी अपलोड नहीं हुआ, फिर भी दिखा रहा है आज की डेट में, तो इस पर क्लिक कर लेना है।
इस पर क्लिक करने के बाद आपको इस यहाँ से एडिट करते रहना है। तो आप जब video upload करें उससे पहले उसका Thumbnail क्रिएट कर लें।
तो आपको ऊपर की साइड एक पेंसिल का आइकन दिख रहा होगा, तो वहाँ पर क्लिक करके आपको कस्टम Thumbnail पर क्लिक करके वहाँ से अपना Thumbnail सिलेक्ट कर लेना है। तो वीडियो बनाने से पहले आप अपना जो वीडियो का टाइटल है उसके हिसाब से अपना Thumbnail क्रिएट कर लें। अगर आपको Thumbnail क्रिएट करना नहीं आता, बनाना नहीं आता है, तो मेरे चैनल पर वीडियो पड़ी हुई है, आप जाकर वहाँ से एक Thumbnail क्रिएट कर सकते हैं। तो वहाँ से Thumbnail लेने के बाद आपको नेक्स्ट करके वहाँ से सेव कर देना है। अब आपको अपने टाइटल लिखना है, तो आपको यहाँ अपने वीडियो के अनुसार उसका टाइटल लिख देना है। तो जैसा कि मैं video upload कर रहा हूँ कि अपने जो 4000 वॉचिंग टाइम है वो कैसे कंप्लीट करें, तो इस जैसा मेरा वीडियो होगा उस हिसाब से मैं टॉपिक लिखूँगा। तो वैसे भी आपको करना है, अगर आप किसी टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो उसी टॉपिक को टॉपिक को यहाँ पर लिख देना है क्रिएट आ टाइटल के स्थान पर। तो मैं अपना टॉपिक फटाफट लिख लेता हूँ।
तो मैंने अपना टाइटल लिख लिया है, वॉचिंग टाइम कैसे कंप्लीट करें। अब इस टाइटल को कर लेना है कॉपी। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको टैग में डाल देना है। वन टैग मेरा ये लग चुका है। अभी आपको मैं बताता हूँ आपको टैग कहाँ से लगाना है और इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो कहाँ से एडिट करना है, सब मैं पूरा एकदम क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो ये मेरा सिलेक्ट हो चुका है, बस इतना ही सेव कर दीजिए। अभी मेरी वीडियो अपलोड नहीं हुई है, ये सब काम आपका वीडियो अपलोड हो रही है उधर और ये आपको काम करते रहना है। अब आपको जाना है ऐप में, तो उसका नाम है vidiq। तो ये मेरा vidiq app है, आप देख सकते हैं। इसको आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां से भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो vidiq पे क्लिक कर देना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा जो ऐप है तो खुल के आ चुका है। तो आप नीचे की साइड आप देख सकते हैं मेरी वीडियो आ चुकी है जो मैंने अभी डाली हुई है। जैसा मैंने टाइटल लिखा था तो वैसा ही आपको नीचे की साइड दिख रहा है अनलिस्टेड वीडियो पर, वहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही वहाँ पर क्लिक करेंगे तो इस ऐप में होता क्या है, आप यहाँ से डिस्क्रिप्शन और जो टैग्स हैं वहाँ पर लगाएंगे। तो मैं अभी डिस्क्रिप्शन लिखने जा रहा हूँ, तो डिस्क्रिप्शन पर क्लिक कर दिया तो नीचे की साइड आपको ऑप्शन दिख रहे हैं कि आप ये वाला डिस्क्रिप्शन लगाइए। तो ये सजेस्टेड करता रहता है कि आप कौन सा, आपके वीडियो के लिए कौन सा जो डिस्क्रिप्शन है कैसा अच्छा लगेगा या कैसा रहेगा, टैग्स कैसा रहेगा। तो ये जो ऐप है ये इससे आप वीडियो को ग्रो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर ऐड का ऑप्शन आता है, तो यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं अपने जो टाइटल हैं यहाँ पर जो वायरल होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा सर्च किए जाते हैं, तो वहाँ पर यहाँ पर लिखे होते हैं, तो वहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कीवर्ड्स लिखा हुआ है, तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं कि ये कीवर्ड्स कितना ज़्यादा सर्चेबल है या कितना ज़्यादा पूछा जाता है या कितना ज़्यादा सर्च किया जाता है। तो यहाँ पर आप सर्च करके यहाँ से टाइटल भी रख सकते हैं। तो जैसा कि मैंने अभी टैग्स ऐड करना शुरू कर दिया है, तो ये मेरे ऐड हो रहे हैं, तो ये मैंने ऐड कर लिया। अब, अब वहाँ से सर्च करके ऊपर की साइड जो सर्च का ऑप्शन है वहाँ से आप अपने टाइटल को सर्च करिए, जो आपने वीडियो बनाई है उसके ऊपर अपना जो सर्च करिए, और उसके बाद जो भी आपका जो टाइटल रहेगा, जो भी आपका टॉपिक रहेगा वीडियो का, तो उससे रिलेटेड यहाँ पर सारे कीवर्ड्स आ जाएंगे। तो वहाँ पर आपको जो भी अच्छा लगे उसको सिलेक्ट करके ऐड टैग्स पर क्लिक कर देना है, तो वो आपके टैग्स में लग जाएगा। तो जो भी आदमी उस टैग को सर्च करेगा जो आपने लिखा हुआ है, तो आपकी वीडियो जाने वाली है। तो आपकी वीडियो वो कोई भी सर्च करेगा, उसमें से कोई भी कीवर्ड सर्च करेगा तो आपकी वीडियो सजेस्टेड में ही जाने वाली है। तो इस तरह से आप अलग-अलग टॉपिक सजेस्ट करके सर्च करके वहाँ से लगा सकते हैं। तो अपने टॉपिक के अनुसार लगाएं, जिस टॉपिक पे आप वीडियो बनाते हैं उस टॉपिक पे आप अपना सर्च करके वहाँ से लगा सकते हैं। इससे क्या होगा, आपकी जो वीडियो है सर्चिंग में ज़्यादा से ज़्यादा आएगी। और फिर आप क्या करते हैं कि youtube पे सर्च करते हैं, सर्चिंग में कैसे आएगी, भाई ऐसा कुछ नहीं होता है, सब लोग यही करते हैं। तो मैंने सोचा कि आपको ये बताना ज़रूरी होगा। तो इस तरह से आप सर्च करके अपना जो टॉपिक है उसको सर्च करके यहाँ से इसको लगा सकते हैं और अपने वीडियो को सर्चिंग में ला सकते हैं। सबसे ऊपर भी आएगी, अगर आपका जो वीडियो अच्छा होगा तो सबसे ऊपर फर्स्ट नंबर भी आएगी। तो ये बहुत अच्छा ऐप लगा मुझे। तो अभी इसमें बहुत सारे फीचर्स हैं, यहाँ से आप अपना सीओ देख सकते हैं कि वीडियो कितनी अच्छी है। तो मैं पहले टैक्स लगा लेता हूँ। तो जो भी आपको यहाँ पर ज़्यादा संख्या लिखी है, आपको इसके सामने एक नंबर लिखा हो रहा होगा। तो जिस न, जिस जो टॉपिक है जो आपका टाइटल लिख के आएगा, तो जिस टाइटल के आगे ज़्यादा नंबर लिखे होंगे, ज़्यादा संख्या लिखी होगी, तो वो टॉपिक ज़्यादा सर्चेबल होगा। तो ये क्या करता है, पूरे दिन का जो पूरे दिन में सर्च होता है चौबीस घंटे में, तो ये उसका एक रिकॉर्ड तैयार कर लेता है, उसी हिसाब से आपको यहाँ पर लिख के आता है। तो आपको यहाँ पर अपना टाइटल सर्च करके ऐसे लगा लेना है। तो अभी मैं इस डिस्क्रिप्शन बताने वाला हूँ, तो डिस्क्रिप्शन कैसे लगाना है, तो तो आप यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा टैग लगाएं। इसके बाद डिस्क्रिप्शन में क्या होता है कि आपको अपनी वीडियो के बारे में लिखना है। तो अगर इस ऐप से एडिट करने पर आप क्या कहता है, नीचे की साइड आपको एक सजेस्टेड का ऑप्शन आता है।
तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं नीचे की साइड प्लस का आइकन दिख रहा होगा, यहाँ पर मेरी तीर शो कर रही है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना, जितने भी आपको नंबर दिख रहे होंगे वहाँ पर क्लिक करते रहना। तो ये क्या होता है कि आपने जितने भी टैक्स लगा रखे हैं तो वो सारे नंबर जितने भी टैक्स लगा रखे हैं टाइटल के, तो वो सारे टाइटल यहाँ पर आपको ऐड के ऑप्शन में मिल जाएंगे। तो वहाँ से आप ऐड कर लीजिएगा। तो इससे क्या होगा, अगर कोई भी आपका जो टाइटल सर्च कर लेता है तो आपकी वीडियो जो है सबसे ऊपर जाने वाली है। तो
आपको टाइटल जो लिख लेना है अपने अनुसार जो भी आप वीडियो बनाएं। और मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में आपको अपने वीडियो से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन देनी है कि कैसे बना है ये, कैसे यूज़ होता है, आपको पूरी इंफॉर्मेशन देनी है। और क्या होता है कि आप अपने जो फेसबुक अकाउंट या फिर इंस्टाग्राम आईडी का लिंक भी अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया करिए, ताकि क्या होता है आपकी पॉपुलैरिटी थोड़ी बढ़ जाएगी और आपको इंस्टाग्राम या फेसबुक पे भी फॉलोअर्स मिलेंगे। और इससे आपको एक और फ़ायदा होने वाला है, अगर कोई ऑडियंस, कोई भी ऑडियंस को, अगर किसी भी ऑडियंस को कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सीधे आपसे कांटेक्ट कर पाएगा। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा कीवर्ड लिख लेने हैं अपने वीडियो के अनुसार, कुछ भी लिख लेना, जितने भी आप सोच सकते हैं कि ये वीडियोस ये लोग सर्च करते होंगे मेरे वीडियो के बारे में। तो आप जिस भी टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं तो वो टॉपिक आपको यहाँ पर लिख देना है, एक एक वर्ड को भी नहीं छोड़ना है, क्योंकि क्या होता है जितने ज़्यादा आप यहाँ पर लगाएंगे उतने ज़्यादा आपका जो व्यूज़ बढ़ने वाला है।
तो डिस्क्रिप्शन लिखने के बाद आपको करना है हैशटैग लगा देना है थोड़े। तो हैशटैग में आप मेरा एम आर एस टेक भी लिख सकते हैं
तो इसके बाद आपको क्या करना है, नीचे की ओर टैग लगा लेना है। तो टैग कैसे लगाना है, तो पहले तो मैं हैशटैग लगा लेता हूँ, पहले हैशटैग लगाना है उसके बाद टैग लगाना है।
और बहुत सारे हैशटैग लगा दें अपने वीडियो से रिलेटेड।
तो हैशटैग लगाने के लिए आपको हैश दबाना है, उसके बाद मेरे चैनल का नाम या फिर कोई एक बड़ी जो चैनल हो, बड़े चैनल हो, उनका नाम लिख लीजिए।
जैसे कि आपका जो वीडियो हो उसके टॉपिक पर जो आपने लिखा है उसमें बताया है तो उसके टॉपिक पर आप हैशटैग लगा लीजिएगा।
और उसके बाद अपनी वीडियो के बारे में जो लिख लें, जैसे कि मेरा वीडियो है how to create thumbnail.
तो हैशटैग लगाने के बाद मैं फिर से बता।
तो यहाँ पर जैसा मैं अभी बता देता हूँ कि जैसे मेरी वीडियो है तो हैशटैग मैं लगा लेता हूँ, Thumbnail लगा लेता हूँ, ऐसे ही मैं लगा लेता हूँ थोड़े बहुत हैशटैग। तो इसको आप बाद में भी एडिट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें चैनल के नाम लिखिए। इसके बाद आप टैक्स लगा लीजिएगा, नीचे की साइड एक लाइन छोड़कर आपको टैक्स लगा लेना है। तो टैक्स लगाने के लिए क्या करना है, आपको जो एट the rate का ऑप्शन है वहाँ पर क्लिक कर देना। एट the rate आप अगर नहीं जानते तो आप वीडियो में देख सकते हैं, मैंने एट the rate लगाया। इसके बाद आपको तीन चार बड़े यूट्यूबर्स के नाम लिख देने हैं, जैसे मेरा नाम है एम आर एस टेक, तो मैंने अपना नाम लिख लिया, आपको भी अपना नाम लिख लेना है, आप चाहें तो मेरा नाम भी लिख सकते हैं। और ए
वीके के टेक जो भाई है मेरे, तो उनका मैंने नाम लिख लिया है। तो इसके बाद आपने जितने भी चेंजेस किए हुए हैं तो उनको एक बार देख लेना है। उसके बाद नीचे की साइड आपको पब्लिश के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपने वाई टी स्टूडियो में चले जाना है। तो अभी मैं वाई टी स्टूडियो में जाने वाला, तो वाई टी स्टूडियो आपका ओपन हो चुका है। तो मेरा ऐप खुल के आ चुका है। तो आपको भी यहाँ पर वही वीडियो सिलेक्ट कर लेना जो अभी मैंने अपलोड किया। तो मैंने वो वीडियो सिलेक्ट कर लिया है। तो आप ऊपर की ओर पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको एडिट कर लेना है। तो विजिबिलिटी पर क्लिक करके इसको पब्लिक कर देना है। इसके बाद आपको ऊपर की साइड सेव के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको सेव कर देना है। तो अब आपकी वीडियो जो एकदम रेडी है।
तो।
तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और आप अब आपकी वीडियो एकदम वायरल होगी, 100% वायरल होगी। तो आपको क्या करना है, आपके जितने भी यूट्यूब दोस्त हैं तो उनको मेरी वीडियो शेयर कर देना है और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि ताकि हमारा जो आपके प्रति थोड़ा उत्साह है और भी बढ़ जाएगा और हम आपके लिए इतनी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं तो लाइक करना तो बनता ही है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।